भोग विषय जी आशा त्यागे, विरह वैराग वसाई काल सदा तू समझी सिर ते, भगवंत खे न भुलाई बंदा।
बंदा।
काल सदा तू समझी सिर ते, भगवंत खे न भुलाई मूरख नर जी संगति खानित, पंहिंजो पाण बचाई बंदा।
बंदा।
मूरख नर जी संगति खानित, पंहिंजो पाण
बचाई बंदा।
मूर्ख आदमी की संगति से अपने को बचाना, वो खुद डूब रहा है तेरे को भी डुबाएगा। मूर्ख नर की संगति नहीं, बुद्ध नहीं करही अधम जनसंगा। अधम आदमी की दोस्ती मत करो, मित्र और चरित्र पवित्र रखना। जिसकी भक्ति में रुचि नहीं, satsang में रुचि नहीं, उस उसका दूर से ही त्याग। कितना ही बड़ा आदमी क्यों ना हो। एक राजा था, एक पंडित, सीधा साधा आदमी, भागवत की कथा करने वाला। वो कथा कर रहे थे पंडित, राजा गया, पंडित जी ने शुरुआत में कहा ओम गणेशाय नमः। तो राजा बोले ठहरो पंडित जी, गणेश जी के पिताजी कौन? पंडित जी बोले शिव जी। शिव जी के पिताजी कौन? पंडित बोले ब्रह्मा जी। ब्रह्मा जी के पिताजी कौन? बोले vishnu जी। अच्छा, vishnu जी के पिताजी कौन? पंडित चुप। तो क्या बोले? राजा बोले तुमको इसका जवाब पता नहीं तो काय को कथा करते हो? राजा ने जेल में डाल दिया पंडित को। सन की आदमी था। अब बोलो ये बड़ा आदमी है, पंडित बेचारा सीधा साधा आदमी, उसको उसको जेल में डाल दिया। इसलिए बोलने वाले वक्ता को है ना बहुश्रुत होना चाहिए, तब बात बनती, नहीं तो कोई भी उसको घुमा सकता है। राजा ने घुमावे में डाल दिया ना, सीधा आदमी था बेचारा पंडित गाय जैसा, जेल में डाल दिया। और कोई भी कोई भी आता राजा यही सवाल करता, गणेश जी के पिताजी कौन, उसके पिताजी कौन। आखिर एक दिन एक सच्चा कोई guru का प्यारा भक्त मिल गया राजा को, और उसने guru भक्त ने कथा शुरू की। राजा ने कहा ठहरो, गणेश जी के पिताजी कौन? क्योंकि शुरुआत में सब गणपति जी की स्तुति करते हैं ना। ओम अभिप्सितार्थ सिद्ध्यर्थम पूजितो यः सुरासुरै सर्व विघ्न हरस्तस्मै गणाधिपतये नमः। तो बोले गणपति जी के पिताजी कौन? तो guru के भक्त थे वो तो बोले शिव जी हैं। शिव जी के पिताजी कौन? बोले ब्रह्मा जी हैं। ब्रह्मा जी के पिताजी कौन? बोले vishnu जी हैं। vishnu जी के पिताजी कौन? vishnu जी के पिताजी बोले एकानंद जी महाराज हैं? बोले हाँ एकानंद जी महाराज। एकानंद के पिताजी कौन? बोले द्वितीयानंद जी महाराज। अच्छा द्वितीयानंद के पिताजी कौन? बोले तृतीयानंद जी महाराज। तृतीयानंद जी के पिताजी कौन? बोले चतुर्थियानंद जी महाराज। चतुर्थियानंद जी के पिताजी कौन? बोले पंचमानंद जी महाराज। अरे बोले ये तो तुम तिथियां गिना रहे हो मेरे को, ये तो तुम गिनती करा रहे हो, एकम दूज तीज चौथ, ये तो तिथियां की गिनती करा रहे हो। तो बोले राजा तुम भी कौन सा ऊंचा प्रश्न पूछ रहे हो, तुम भी तो ऐसे ही प्रश्न पूछ रहे हो राजन, आप भी तो गिनती कर रहे हो, ये कोई ढंग है प्रश्न पूछने का? पेड़ की जड़ तो होती है, पर जड़ की जड़ क्या होगी? जड़ है बस, जड़ से पेड़ पैदा हुआ, जड़ के कारण पेड़ दिख रहा है। बाकी रही बात गणेश जी, शिव जी, vishnu जी, ब्रह्मा जी, ये सब तत्व तो एक ही है, नाम अलग अलग है, तत्व तो एक ही है राजन। तर्क छोड़कर, कुतर्क छोड़कर जरा श्रद्धा रखो। हम गणपति जी की स्तुति करते और तुम्हारे दिमाग में प्रश्न घूमते रहते, तो समाधान कैसे होगा? विश्रांति कैसे मिलेगी? राजा को भी बात दिल से लगी और राजा ने माफी मांगी और भक्ति का रास्ता अपनाया। संतन जो सत्संग करे तू मन जी मैल मिटाई बंदा, मानुष चोलो अथई अमोलो तैखे सफल बनाई बंदा। ये अनमोल है, इसको सफल बना ले, तैखे सफल बनाई बंदा। सदगुरु खा नाम वठी तू श्वास श्वास नाम कमाई बंदा। गुरु से नाम लेकर, दीक्षा लेकर श्वास श्वास में सच्ची कमाई करे। बाकी तो आप जानते हैं, दुनिया में आकर कमाया खूब, क्या हीरे क्या मोती, मगर क्या करे कफन में जेब नहीं होती जो कुछ साथ में लेकर के जाए। भगवान का भजन करे। उसने क्या बोला, वो क्या कह रहा था, वो क्या कह रही थी, वो ऐसा कह रहा था, उसको ये सुना दूं, उसको दिन के तारे दिखा दूं। तूने देखे कभी दिन के तारे? दूसरों को दिखाने चला है। एक आदमी पक्षी खरीदने गया तो बेचने वाले ने कहा कि साहब ये जो तोता है ना, इसका एक पैर जरा सा खींचो, जरा सा ऐसे ही पतला धागा बांधा हुआ है, खींचो तो ये, ये सीताराम बोलेगा, सीताराम सीताराम सीताराम। पर इसका दायां वाला पैर जरा सा खींचो हल्का सा, तो राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम बोलेगा। तो इसने खरीदने वाले ने कहा कि अच्छा बायां पैर खींचो जरा सा सीताराम, दायां पैर खींचो तो राधे श्याम, पर अगर दोनों पैर खींचे तो? तोता बोला बेवकूफ फिर मैं गिर नहीं जाऊंगा।
तो पढ़ा लिखा आदमी, वो भगवान का नाम बोल रहा है, तू सुन के अपना कान पवित्र कर, सीताराम राधेश्याम सीताराम राधेश्याम। वो बोले, दोनों पैर खींचे तो? ईश्वर तो उद्देश्य ही नहीं रहा, कौतुकता बस। ईश्वर उद्देश्य हो बस, भगवान का नाम। शांडिल्य भक्ति सूत्र में आया है, संस्कृति तेषाम अभक्ति स्या। संस्कृति उसी के जीवन में है। संस्कृति माना जन्म मरण जन्म मरण जन्म मरण। उसी के जीवन में है, जिसके जीवन में भक्ति नहीं है। आप देखो, ये फ़िल्म बनाने वाले जो होते हैं ना, डायरेक्टर लोग, ये लोग फ़िल्म के बनाने में कितना टाइम लगता है इनको। पर एक फ़िल्म बनी बनाई आप देखो तो ढाई तीन घंटे में फ़िल्म पूरी। पर बनाने वाले को पूछो, क्या उसने तीन घंटे में बनाई थी? अरे बहुत समय लग जाता है उनको बनाने में। देखने वाले ने ढाई घंटे में तो पूरी फ़िल्म देख ली भाई। ऐसे ही मनुष्य जीवन का जो समय है, जीवन का जो भी साठ, सत्तर, अस्सी साल, जब अंतकाल आता है ना तो पूरे जीवन की एक पट्टी चल जाती है फ़िल्म की तरह, कुछ ही क्षणों में। और उस समय अगर उसने अपने जीवन काल में अच्छे काम किए, सत्संग, भक्ति, सत्कर्म, दान, पुण्य आदि किया है तो वह प्रसन्न होता है। उसका किया हुआ सत्कर्म उसको खुशी देता है कि मैं कमाई करके जा रहा हूँ, मैं खाली हाथ नहीं जा रहा हूँ। पर अगर अपने जीवन काल में गड़बड़ें की है तो फिर वो भी फ़िल्म पूरी याद आती है उसको कि ये किया ये किया ये किया। जैसे दशरथ राजा थे, उन्होंने अनजाने में तीर मार दिया था, हिंसक पशु समझकर तीर मारा था, शब्दवेदी बाण छोड़ा था, पर वो बाण लग गया श्रवण कुमार को। वो अपने माँ बाप के लिए पानी भरने आया था, तीर लगा उसको, वो बेचारा मर गया। बोले मेरी अंतिम इच्छा पूरी करना, राजा ने पानी मेरे माता पिता को पिला देना, उनको प्यास लगी। और राजा दशरथ गए, कथा आप जानते होंगे कि श्रवण के पिताजी ने दशरथ राजा को श्राप दे दिया कि जैसे मैं पुत्र के वियोग में मर रहा हूँ, ऐसे तुम भी मरोगे। तो जब दशरथ राजा का अंत काल आया, राम जी वन में चले गए, तब दशरथ राजा को ये सारी बातें याद आ रही है कि मैंने शब्द वेदी बाण चलाया था, वो श्रवण को लगा था, उनके पिताजी ने मेरे को श्राप दिया था। लिखा है तुलसीकृत रामायण में, तापस अंध श्राप सुधि आई, कौशल्य ही सब कथा सुनाई। कौशल्या जी को सारी बात बता दी।
कैसा हुआ था मेरे साथ, अनजाने में मुझसे तीर लग गया और मेरे को श्राप मिला। तो अंतकाल में सब बातें याद आती हैं। अगर भक्ति की हुई होगी, साधना की होगी, जप तप किया होगा, सेवा की होगी, तो अंतकाल में गुरु का ज्ञान स्फुरित होगा और गुरु का ज्ञान याद आ गया कि मैं नहीं मरता, शरीर मरता है, मैं तो साक्षी चैतन्य आत्मा हूं, शरीर पांच भूतों का है, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, मैं शरीर नहीं हूं, मैं तो शरीर ही हूं और मेरी एकता शरीर से नहीं, मेरी एकता भगवान से है। ओम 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 ओम। ये इतना gurudev का ज्ञान भी याद आ जाए ना, तो भी वो जन्म मरण के चक्कर से छूट सकता है। गुरु के ज्ञान की ऐसी महिमा है, सदगुरु की ऐसी महिमा है। तो फिर से पक्का कर लें कि इंद्रियों और उनके विषयों से होने वाला सुख छोड़े बिना हम सो नहीं सकते, तभी नींद आएगी, उसको छोड़ेंगे। तो सिद्ध ये हुआ कि इंद्रियों और विषयों से ही सुख मिलता है, ये सोचना गलत है। अपितु satsang से, साधना से बड़ा आनंद आता है, आनंद ही आनंद बना रहता है। और satsang से हमारे मन के नौ दोष दूर हो जाते हैं। भागवत में प्रहलाद जी ने नौ दोष गिनाए कि मन के नौ दोष। नैतन मनस्तव कथासु, नैतन, प्रहलाद कहते हैं मेरा मन दुरित है। दुरित माने मेरा मन पवित्र नहीं है, मेरा मन गलत राह पर जाता है। प्रहलाद मानो अपने मन की बात कहकर हम सबकी पोल खोल रहे हैं। मेरा मन बार बार गलत राह पर जाता है प्रभु।